भारती टीम के पूर्व खिलाडी बीरेन सेवाग को लेकर पिछले कोछ दिनों से एक दावा किया जा रहा है कि बीरेन सेवाग इस वार वीजेपी की दरफ से हर्याना के रौतक सीट से उम्मीदवार बन सकते हैं लेकिन बीरेन सेवाग ने हाल ही में इन सब रिपोर्ट्स पर अपना खोलासा किया है सुक्रबार आठ फरवरी को बीरेन सेवाग ने अपने ट्वीटर हैंडल पर ट्वीट करते हुए कहा कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कभी भी नहीं बदलती और इलेक्शन की अववाएं भी बिलकुल वैसी ही हैं सेवाग ने कहा कि 2014 में भी इसी प्रकार की अववाएं उड़ रही थी और अब पांच साल बाद भी इसी तरह की जोटी खबरें फैल रही हैं मेरी साल 2014 में भी चुनाव लड़ने में कोई रुची नहीं थी और आज भी मेरी कोई रुची नहीं है बात खत्म बिरन सेवाग ने 8 फरवरी को ये ट्वीट अपने ट्वीटर हैंडल पर साजा किया बता दें कि फिलाल सिर्फ एक ही पूर्ब क्रिकेटर लोकसभा सांसद है और उनका नाम है कीरती आजाद कीरती आजाद बिहार के दरवंगा से साल 2014 में तीसरी बार बीजेपी के सांसद बने थे तो दोस्तों आप लोगों की क्या राय है सेवाग के बारे में और उनके इस ओपिनिन के बारे में हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर ये वीडियो पसंद आयो तो लाइक के बटन को दबाना बिलकुल भी न भूलें और आगे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल क्रीक आकाश को तब तक के लिए धन्यवाद चैहिन